गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, हमने पिछले वीडियो में पाठ, हिंदी साहित्य में पाठ बारह, जब मुझको सांप ने काटा, पढ़ना स्टार्ट किया था, लेकिन अभी हमारा यह पाठ कंप्लीट नहीं हुआ है। मैंने आपको यह पाठ थोड़ा ही समझाया था। अब मैं आपको इस पाठ को आगे समझाने जा रही हूँ, ठीक है? तो इस पाठ में क्या था बच्चों? जब मुझको सांप ने काटा तो इसमें आपको इस पाठ का नाम पढ़कर ही पता चल रहा है कि यह पाठ किसके, किस पर आधारित है बच्चों? सांप पर। सांप और एक बच्चे पर यह पाठ है, ठीक है? इस पाठ में सांप और बच्चे के बारे में बताया गया है। पढ़ा था ना आपने पिछले, समझाया था मैंने आपको पिछले वीडियो में कि इस पाठ में क्या क्या है, बच्चे के साथ क्या क्या होता है, वह सांप के साथ क्या करता है, ठीक है? तो इससे आगे पढ़ाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा यह पाठ फिर से रिवीजन करवा देती हूँ, ठीक है? एक बार दोबारा स्टार्टिंग से बता देती हूँ कि इस पाठ में क्या था। तो बच्चों, एक दिन मैंने अपने अहाते में एक छोटा सांप रेंगते देखा। वह धीरे धीरे रेंग रहा था। मुझको देखते ही वह भागा और वहीं पर पड़े हुए नारियल के एक खोल में घुसकर छिप गया। तो यह सब कौन बता रहा है बच्चों? यह जो इसमें ये छोटा बच्चा है ना, यह बता रहा है, ठीक है। तो वो कह रहा है कि मैंने एक दिन अपनी चार दीवारी के अंदर एक सांप को रेंगते हुए देखा। सांप रेंगता है ना, अब वो धीरे धीरे क्या कर रहा था, रेंग रहा था, ठीक है। तो वह कैसा था एक बच्चों, छोटा सा सांप था, ठीक है। और वो वहाँ पर कहाँ पर जाकर छिप गया बच्चों, कहाँ छिप गया था वो सांप? नारियल के एक खोल में, ठीक है। वहाँ पे एक नारियल का खोल पड़ा था तो वो उसमें जाकर छिप गया। मैंने पत्थर का टुकड़ा उठाया और उससे नारियल के खोल का मुंह बंद कर दिया। मतलब जहाँ पर वो नार, जहाँ जिस हिस्से से वह खुला था ना नारियल का, ठीक है, जहाँ से मुंह था उस नारियल का, जहाँ से वो अंदर गया था, तो वहाँ पर क्या क्या कह रहा है वो, मैंने क्या किया, पत्थर लिया और उससे पत्थर के टुकड़े से उसका जो मुंह है वह बंद कर दिया आगे से, ठीक है। ये देखो बच्चों, ये है इसके हाथ में नारियल, ठीक है। ये इसका ऊपरी हिस्सा खुला था यहाँ से, तो ये पत्थर दिखाई दे रहा है आपको, तो इस पत्थर से उसने उसको बंद कर दिया। अब उसको बंद करने के बाद उसने क्या किया बच्चों, क्या किया, वो कहाँ गया उसको लेकर? इसमें प्रश्न उत्तर भी बन रहे हैं आपके अति लघु। तो अब जैसे आपसे एक प्रश्न मैं पूछ लूँ कि नारियल के खोल को बंद करने के बाद बच्चा सांप को लेकर कहाँ गया, किसके पास गया सबसे पहले? तो उसे लेकर मैं नानी के पास दौड़ गया। तो वह सबसे पहले किसके पास दौड़ के गया? अपनी नानी के पास वह, ठीक है। इस आगे देखिए, मैंने कहा, नानी देखो मैंने सांप पकड़ा है। नानी चीख उठी, सांप? अब वो बच्चा देखो नादान था बच्चों इसमें, है ना। अब होते हैं ना बच्चे शरारती नादान, उसे नहीं था पता कि सांप इतना खतरनाक होता है है ना, उसमें इतना जहर होता है। उसने कितने आराम से अपनी नानी से कहा, क्या कहा, नानी देखो मैंने सांप पकड़ा है। नानी चीख उठी, सांप? अब चीख उठी मतलब डर से घबरा गई नानी की सांप। वह इतना घबरा गई कि कि लगी ज़ोर ज़ोर से चीखने पुकारने। नाना ने सुना तो अंदर दौड़े आए। अब वो इतना घबरा गई कि ज़ोर ज़ोर से चीखने लगी। अब नाना ने सुना, ठीक है, तो वो अंदर दौड़कर आ गए। जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर सांप है तो उन्होंने मेरे हाथ से उसे छीन कर दूर फेंक दिया। किसे बच्चों? नारियल के खोल को, ठीक है। जब उन्हें पता लगा ना कि उसके हाथ में क्या है, सांप है, तो उन्होंने उसको दूर फेंक दिया, ठीक है। अब क्या हुआ बच्चों, उसके बाद क्या हुआ था, उसके बाद क्या हुआ था, जो नन्हा सांप है वह वहाँ से छोटा सा सांप वहाँ से बाहर निकला और रेंगता हुआ वह जो पास की झाड़ी थी ना उसमें गायब हो गया, ठीक है। नानी ने मुझसे कहा, खबरदार फिर कभी सांप के पास मत जाना। अब नानी ने क्या कहा कि खबरदार दोबारा से सांप के पास कभी मत जाना, सांप बहुत खतरनाक होता है। तो सांप क्या होता है बच्चों, वो कह रहा है कि बहुत ही खतरनाक होता है, तुम दोबारा से कभी उस सांप के पास मत जाना, ठीक है। अब फिर बच्चों ने देखो, अब उस बच्चे ने फिर दोबारा क्या किया बच्चों, पहले तो सुबह उसने सांप पकड़ा, अब फिर शाम को उसने क्या करी, क्या कर रहा था वो, तो उसी दिन शाम को मैं एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। बर होता है बच्चों ततैया, ठीक है, उड़ती है ना घरों के आसपास भी उड़ती है हमारे, वो जो काट लेती हैं डंक तो हमारा हाथ वहाँ से सूज जाता है, है ना। तो कह रहा है कि उस बर को पकड़ने की वो क्या कर रहा था, कोशिश कर रहा था, ठीक है। लेकिन उसने जब वो उसको पकड़ रहा था तो उसने क्या करा, उसके हाथ पर काट दिया। किसने? बर ने। बड़ी ज़ोर से दर्द उठा। अब उसको दर्द उठा जैसे ही उसने उसको काटा। मुझे दर्द से कराहते देखकर नानी ने सोचा कि मुझे सांप ने काट लिया। अब वो नर्स, वो दर्द से चिल्ला रहा था, तड़प रहा था, ठीक है। तो नानी ने सोचा कि शायद सांप ने उसको काट लिया। मैंने दौड़कर नानी को उंगली दिखाई। वो कह रहा है कि मैंने दौड़कर उसको क्या दिखाई, उंगली दिखाई। उन्होंने जल्दी से नाना को पुकारा और उन्होंने क्या करा, जल्दी से नाना को पुकारा। अब जो, अब नानी ने क्या सोचा बच्चों यहाँ पर, नानी ने, नानी ने सोचा कि शायद उसको उसी सांप ने क्या किया है, काट लिया है, ठीक है। जो सांप उसने सुबह पकड़ा था ना और वह झाड़ी में जाकर छुपा था, तो वही सांप, वही उसी सांप को कि उसी सांप ने बच्चे को काट लिया है। अब वो अपने नाना को पुकारा। नाना तुरंत दौड़कर आए, तुरंत जल्दी से, और मेरी उंगली को देखा जहाँ बर ने काटा था, वहाँ नीला निशान पड़ गया था। जहाँ पर उस बर ने काटा था ना, वहाँ पर कैसा निशान पड़ गया था बच्चों? नीला निशान पड़ गया था, ठीक है। वह चट से, वह चट मुझे गोद में उठाकर भागे। अब उन्होंने क्या करा, उसको तुरंत गोद में लिया और भागे। बाग और धान के खेतों को पार करके भागते भागते वह अपने घर से दूर एक झोपड़ी में के सामने जाकर रुके। अब वो बाग और धान के खेतों को पार करते हुए भागकर नाना ने गोद में उसको उठाया, ठीक है, और भागते भागते घर से दूर, उनकी घर से दूर एक छोटी सी झोपड़ी थी, वह उसके सामने जाकर रुक गए, ठीक है। वहाँ अब पहुँचते ही उन्होंने आवाज़ लगाई। अब जैसे ही बच्चों वह वहाँ पहुँचे, उन्होंने उस वहाँ पर किसी को आवाज़ लगाई, ठीक है। तो यहाँ तक मैंने ये पाठ आपको समझा दिया था। अब हम इस पाठ को बच्चों आगे पढ़ेंगे, ठीक है। <coughs> सॉरी, अब देखिए, एक बूढ़ा आदमी, एक बूढ़ा आदमी बाहर निकला। वह सांप के काटने का मंत्र जानता था। नाना ने उससे कहा, इस बच्चे को सांप ने काट लिया है, इसकी झाड़ फूंक कर दो, ठीक है। अब वो झोपड़ी के पास पहुँचे बच्चों, तो वहाँ पर जैसी नाना ने झोपड़ी के बाहर आवाज़ लगाई तो वहाँ से एक जो बूढ़ा आदमी है, बुजुर्ग आदमी है, वह उस झोपड़ी से बाहर निकला, ठीक है। अब वह, अब वो जो बूढ़ा आदमी था वो क्या करता था, सांप के काटने का मंत्र जानता था, ठीक है। मंत्र पता है ना बच्चों आपको, पर मंत्र करते हैं, थोड़ा सा बोलते हैं, कुछ मंत्र होता है वो, ठीक है। तो वो जैसे पंडित लोग भी मंत्र करते हैं, ठीक है। तो पहले के उसमें क्या मानते थे बच्चों कि जो जहाँ अगर सांप ने काटा है तो उसको जो झाड़ फूक करते हैं ना, जैसे बाबा लोग होते हैं झाड़ फूक करते हैं मंत्र, ठीक है, उनके पास ले जाओ और वो मंत्र से क्या होगा, जो वो है ठीक हो जाएगा। तो सा उससे सांप के जहर का जो प्रभाव है वो नहीं पड़ेगा, ठीक है, नहीं लगेगा काटने पर। तो वो क्या करा उन्होंने, अब नाना ने क्या समझा था बच्चों, क्या समझा था नाना ने? नाना ने यह समझा था ना कि जो सांप, जो बच्चे को किसने काटा है, सांप ने, लेकिन काटा किसने था बच्चों, बर ने, ठीक है। अब उन्होंने क्यों समझा था कि उसको सांप ने काटा है, क्यों समझा था, क्यों? क्योंकि वह उसी झाड़ी के पास घूम रहा था ना, बच्चा वहाँ पर बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था, तो इसलिए उन्होंने सोचा कि जो सांप ने उसको काट दिया है।
तो अब नाना ने क्या करा, अब देखिए आगे, वह सांप के काटने का मंत्र जानता था, ठीक है, कौन वह बूढ़ा आदमी। नाना ने उससे कहा, इस बच्चे को सांप ने काट लिया है कि इसको सांप ने काटा है, इसकी झाड़ फूंक कर दो, ठीक है। बूढ़ा मुझे झोपड़ी में ले गया। अब जो बूढ़ा आदमी है ना, वो उसे झोपड़ी में ले गया बच्चे को, ठीक है। उसने मेरी उंगली देखी और बोला, अब उस, उसने मेरी उंगली देखी और बोला, चुपचाप बैठो। उसने कहा कि चुपचाप बैठो, हिलना ढुलना मत। अब उसने बच्चे को कहा कि तुम चुपचाप होकर बैठ जाओ, मतलब कुछ बोलना नहीं है, चुपचाप बैठो और हिलना ढुलना मत, और तुम बिल्कुल भी हिलोगे डुलोगे नहीं, ठीक है। फिर पीतल के बर्तन में पानी लाया और मेरे सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगा। <coughs> सॉरी बच्चों। फिर इस बूढ़े बूढ़े आदमी ने क्या किया, वह पीतल के बर्तन में पानी लाया, ठीक है, एक पीतल का बर्तन था, उसमें पानी लाया और उसके सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगा, कुछ पढ़ने लगा, बोलने लगा मंत्र मन ही मन में, ठीक है। मैं चाहता तो मैं चाहता तो बहुत था कि उस बूढ़े को बता दूं कि मुझे सांप ने नहीं बर ने काटा है। अब वो बच्चा कह रहा है कि मैं चाहता तो था कि मैं बता दूं, क्या बता दूं उस बूढ़े आदमी को कि मुझे सांप ने नहीं काटा, मुझे उस बर ने काटा है, मतलब ततैया ने काटा है। पर मेरे नाना मुझे कस कर पकड़े रहे और मुझे बोलने ही नहीं दिया। परंतु जो उसके नाना है उन्होंने उसके जोर कर, जोर से कस कर पकड़ा हुआ था, ठीक है, और उन्होंने उसे कुछ बोलने नहीं दिया। जैसे ही मैं कुछ कहने के लिए मुंह खोलता, अब जैसे ही वह डांट कर कहते चुप, डर के मारे मैं चुप हो जाता। हमारे पीछे पीछे हमारी नानी भी कई लोगों के साथ वहाँ आ पहुँची। सब लोग उदास खड़े देखते रहे। अब वो कह रहे हैं कि जैसे ही मैंने क्या करा, क्या करा, वो कह रहा है कि जैसे ही मैं कुछ कहने के लिए मुंह खोलता, मतलब कुछ कहने के लिए तैयार होता, उसी समय मेरे नाना मुझे डांट कर चुप करवा देते, ठीक है। नाना डांट कर क्या करवा देते, चुप करवा देते, ठीक है। और डर के मारे मैं चुप हो जाता और नाना के डर से मैं क्या हो जाता, चुप हो जाता। हमारे पीछे पीछे, वो कह रहा है कि जैसे ही हम, हमारे पीछे पीछे नानी भी वहाँ लोगों के साथ आ पहुँच गई। अब जो, जो उसकी नानी है वो भी वहाँ पर कुछ लोगों के साथ आ गई डर के मारे, ठीक है। सब लोग उदास खड़े देखते रहे। अब जो सब लोग थे वहाँ पर वो उदास हो गए कि बच्चे को सांप ने काट लिया है, अब क्या होगा। तो सब लोग क्या थे बच्चों, उदास थे, वो उदास खड़े होकर वहाँ पर देखते रहे, ठीक है।
आगे देखिए, तब तक मेरी उंगली का दर्द जा चुका था, फिर भी मुझे वहाँ ज़बरदस्ती बैठकर झाड़ फूंक करवानी पड़ रही थी। वो कह रहा है कि तब तक जो मेरी उंगली है उसका दर्द जा चुका था। बच्चों होता है ना कई बार वो काटता है जब ततैया हमें, है ना, तो क्या होता है उसी समय बहुत दर्द होता है, लेकिन धीरे धीरे वो दर्द क्या होता है, ख़त्म हो जाता है ना। तो कह रहे हैं कि तब तक मेरी उंगली का जो दर्द है वो जा चुका था, फिर भी मुझे वहाँ ज़बरदस्ती बैठकर झाड़ फूक करवानी पड़ रही थी। वो कह रहा है कि फिर भी मुझे वहाँ पर ज़बरदस्ती बैठा दिया गया और झाड़ फूक करवानी पड़ रही थी, ठीक है। कुछ मिनट बाद बूढ़ा आदमी उठा। अब कुछ मिनट बाद, ठीक है, जो वो बूढ़ा आदमी है वो उठा, उसने उसी बर्तन के पानी से मेरी उंगली धोई। कौन से बर्तन के पानी से बच्चों? जो वो पीतल के बर्तन पे पानी लाया था ना, ठीक है, और उससे उसमें वो कुछ मंत्र पढ़ रहा था उस पानी में, तो उसने क्या करा, उस बर्तन में के जो पानी है उससे उसकी उंगली धोई और मुझे पिलाया और उसे पिलाया, ठीक है। उसने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि दवा का पूरा असर हो। अब उसने क्या करा, उस बच्चे को कहा कि तुम कुछ नहीं बोलोगे, बोलने के लिए बिल्कुल मना कर दिया ताकि जो दवा है, जो उसने उसको वो पानी पिलाया था ना, उसका पूरा असर हो जाए, ठीक है। फिर वह नाना से बोला, अब फिर वह बूढ़ा आदमी नाना से बोला, अब बच्चा खतरे से बाहर है, कि जो अब तुम्हारा बच्चा है वह खतरे से बाहर है, अब कोई खतरा नहीं है। अच्छा हुआ आप समय रहते मेरे पास ले आए। वो कह रहा है कि अच्छा हुआ कि आप समय रहते, टाइम से मतलब मेरे पास इसको ले आए हो। बड़े जहरीले सांप ने काटा था, कि इसको बहुत बड़े जहरीले, जो बहुत जहरीला सांप होता है ना, जिसमें बहुत जहर होता है, उस सांप ने काटा था, ठीक है। अब देखो बच्चों कितनी अजीब बात है, है ना। काटा किसने था उसको? बर ने, लेकिन वो समझ रहे थे सांप ने। <clears throat> तो वो बूढ़ा आदमी भी बोल रहा था कि अब मैंने इसको दवाई पिला दी है तो अब ये खतरे से बाहर है। तो देखा बच्चों कितना अंधविश्वास था ये, ठीक है। तो वो कह रहा है कि अब <clears throat> जो बच्चा है वह खतरे से बाहर है। सब लोग, लोगों ने बूढ़े को उसके अद्भुत मतलब हैरान कर देने वाले कि उसने सांप के कांटे से बच्चे को बचा लिया। ऐसा हो सकता है बच्चों कोई? नहीं हो सकता ना। तो अद्भुत इलाज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिया, ठीक है। अब जो <clears throat> सब लोग हैं उन्होंने उस बूढ़े को कहा कि उसने कितना सुंदर, कितना हैरान कर देने वाला इलाज किया है बच्चे का, तो उसके लिए सबने उसको क्या किया, धन्यवाद दिया। घर लौटने के बाद नाना ने उसके लिए बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी। भेंट क्या होता है बच्चों? उपहार, तोहफा। तो कह रहा है कि जैसे ही वह घर लौटा, मतलब नाना जब उसको घर लेके आए तो उन्होंने क्या करा, उसको बहुत, उस बूढ़े आदमी के लिए बहुत सारी चीज़ें उपहार के तौर में भिजवाई। ठीक है बच्चों, समझ आ गया आपको कैसे अंधविश्वास है इसमें, है ना? काटा उसको बरने था, लेकिन वो झाड़ फूक वाले के पास ले गए, ठीक है, और उन्होंने क्या बोला, उसने थोड़े से मंत्र पढ़े, झाड़ फूक करा, ठीक है बच्चों, और कहा कि अब वो बिल्कुल खतरे से बाहर है कि और इसको तो बहुत बड़े जहरीले सांप ने काटा था, ठीक है। अब चलिए आगे देखिए, ये इसके पिछली पिछले वर्कशीट में बच्चों मैंने आपको इसके अति लघु प्रश्न दिए थे, अब ये इसके लघु प्रश्न उत्तर हैं, ठीक है। तो हमारा लघु प्रश्न फर्स्ट प्रश्न है, नाना मुझे झाड़ फूंक वाले आदमी के पास क्यों ले गए? तो बच्चों क्यों लेके गए थे उसके नाना उसको, क्यों लेके गए थे? नाना ने देखा कि उंगली पर नीला निशान पड़ गया है, उन्होंने समझा कि सांप ने काट लिया है, इसलिए सांप के कांटे का झाड़ फूंक से इलाज करने वाले आदमी के पास ले गए। तो इसलिए क्या करा उन्होंने, काटा किसने था बच्चों, बर ने ना, तो निशान उंगली उंगली पर नीला निशान पड़ गया था, तो लेकिन उन्होंने क्या सोचा कि किसने काटा है, सांप ने, इसलिए वो सांप के कांटे का झाड़ फूंक से इलाज करने वाले आदमी के पास ले गए। ठीक है, समझ आया बच्चों प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए, जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने क्या किया, मैंने ऐसा क्यों किया होगा? ठीक है, तो जब सांप है ना वो नारियल के खोल के अंदर घुस गया था तो उसने क्या किया, तो जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने एक पत्थर के टुकड़े से खोल का मुंह बंद कर दिया था, मैंने ऐसा अनजाने में किया होगा। अब वो बच्चा कह रहा है कि मैंने ऐसे अनजाने में किया, ठीक है, मतलब नादानी में किया, होते हैं ना बच्चों शरारती, ठीक है। आगे देखिए, क्या बूढ़े आदमी ने सचमुच मेरा इलाज कर दिया था, तुम ऐसा क्यों सोचते हो? अब क्या सचमुच उसका इलाज किया था? नहीं किया था। बूढ़े आदमी ने सचमुच इलाज नहीं किया था। हम ऐसा इसलिए सोचते हैं कि तुम्हें सांप ने नहीं काटा था। किसने काटा था? बर ने, ठीक है, वो गलत हो रहा था उसके साथ। मुझे असल में सांप ने नहीं काटा था। फिर ब फिर कहानी का नाम जब मुझको सांप ने काटा क्यों रखा है? तो क्यों रखा है बच्चों, क्यों रखा है? क्यों? लेखक को भले ही सांप ने ना काटा हो, लेकिन पूरी कहानी सांप के काटने के आसपास ही घूमती है। वो कह रहे हैं कि बेशक मुझे सांप ने नहीं काटा था, लेकिन कहानी तो सांप की है ना, सांप के कारण ही तो उसको झाड़ फूक वाले के पास लेके गए थे। नाना नानी सांप के डरने के कारण सीधे बच्चे को तांत्रिक के पास ले गए, ठीक है। वो कह रहे हैं कि सांप के डर के कारण ही जो नाना नानी हैं, वह लेखक को कहाँ लेके चले गए थे? किसके पास लेके गए थे बच्चों? तांत्रिक के पास, ठीक है? अब ये इसका अभ्यास कार्य है, किसने किससे कहा? देखो, खबरदार, फिर कभी सांप के पास मत जाना। किसने कहा था बच्चों? किसने कहा था? ये नाना ने लेखक से कहा, ठीक है? बच्चे से या लेखक से कहा था। चुपचाप बैठो, हिलना ढुलना मत। अब ये किसने कहे थे? किसने कहे थे? तांत्रिक ने बच्चे से कहे। जब वो उसका मंत्र पढ़ रहा था ना उसको सांप के काटने का, तो तब उसने उसको कहा था कि चुपचाप बैठो, हिलना ढुलना मत। इस बच्चे को सांप ने काट लिया है, इसकी झाड़ फूंक कर दो। अब यह किसने कहा था? ये शब्द किसने कहे थे बच्चों? ये किसने कहे थे? यह नाना ने कहे थे। किससे? तांत्रिक से, जब वो दौड़ दौड़ कर उसको तांत्रिक के पास लेकर आए थे। देखो मैंने सांप पकड़ा है। अब किसने कहा बच्चों यह? बच्चे ने अपनी नानी से कहा, जब वो नारियल के खोल के अंदर लेके आया था उसको, है ना? ठीक है बच्चों, समझ आया आपको? नानी से कहा था ना उसने, जब वो उसको लेके आया था, जब उसने उसको देखा था। आगे देखिए बच्चों, आगे देखिए, आगे हमारा प्रश्न दो, रिक्त स्थान भरिए। तो रिक्त स्थान में क, मैंने दौड़कर नानी को डैश दिखाई। तो क्या आएगा बच्चों यहाँ पर? उंगली दिखाई। जब उसकी उंगली पे बर काटता है तो वो दौड़ कर जाता है और अपनी नानी को दिखाता है, ठीक है? तो उंगली। आगे देखिए ख, नारियल के एक डैश में घुसकर छिप गया। तो नारियल के एक क्या आएगा यहाँ पे? खोल, ठीक है? तो क्या लिखेंगे यहाँ पर? खोल में घुसकर छिप गया। कौन? सांप। ग, मुझे वहाँ ज़बरदस्ती बैठकर झाड़ फूंक करवानी पड़ रही थी। तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चों? झाड़ फूंक, ठीक है? तो आप ये अपने आप लिखेंगे। मैं एक डैश को पकड़ने की कोशिश कर रहा था, तो <coughs> सॉरी, किसे? बर को, ठीक है बच्चों? तो पहले में क्या आएगा? मैंने दौड़कर नानी को उंगली दिखाई, नारियल के एक खोल में घुसकर छिप गया, मुझे वहाँ ज़बरदस्ती बैठकर झाड़ फूंक करवानी पड़ रही थी। मैं एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। ठीक है बच्चों, आगे देखिए, क्या तुमने कभी सांप को देखा है? तुमने सांप को कहाँ देखा और उसे देखकर तुम्हें कैसे लगा? तो बच्चों इसमें आपने क्या लिखना है कि आपने कभी सांप को देखा है घर में या कहीं आस पड़ोस में, झाड़ी में? तो अगर देखा है तो आपने कहाँ देखा और उसे देखकर आपको कैसा लगा? क्या आपको डर लगा, कुछ लगा? ठीक है बच्चों, तो आपने इसमें अपने विचार लिखने हैं कि आपको सांप को देखकर कैसे लगा। ठीक है, तो आप उसका चित्र भी बनाएंगे। धन्यवाद बच्चों।